माता पिता की सेवा और तीर्थ यात्रा की जब भी चर्चा होती है तो श्रवण कुमार के नाम की चर्चा जरूर होती है। ऐसे ही एक नाम की चर्चा इन दिनों मुंगेर में है। कलयुग के श्रवण कुमार अपनी मां को कांवड़ नुमा बहंगी पर बिठाकर बाबा धाम की यात्रा पर निकल पड़े हैं। यानी इस युग में भी कई ऐसे बेटे हैं जो आज भी अपनी माता पिता को अपना भगवान बनाकर उनकी पूजा करते हैं। मुंगेर जिला के कच्ची Kanwariya पथ पर कलयुग के श्रवण कुमार अपनी मां को तीर्थ यात्रा पर ले जाते दिखे। ये नजारा देख अन्य Kanwariya भी हैरान हो गए। बता दें कि मुंगेर जिला के अंतर्गत कच्ची Kanwariya पथ पर सुल्तानगंज गंगा घाट से जल लेकर बाबा धाम जाने का सिलसिला शुरू हो चुका है। इस दौरान Kanwariya अपने अपने अंदाज में बाबा धाम जा रहे हैं। खड़गिया जिला से आए एक ऐसे ही Kanwariya अपनी वृद्ध मां को बहंगी में बिठाकर 105 किलोमीटर लंबा सफर पैदल तय कर बाबा धाम जाने के लिए निकल पड़े हैं। श्रवण कुमार बने खड़गिया निवासी रंजीत ने बताया कि पिछले साल उनकी मां बीमार हो गई थी। वो उस समय बाबा धाम जा रहे थे तो उसी समय प्रण किया था कि अगर उनकी मां ठीक हो गई तो वो इस साल मां द्रौपदी देवी को बहंगी पर लेकर बाबा धाम जाएंगे। इसी प्रण को पूरा करने के लिए वो अपने अन्य दो भाई और परिवार के साथ माता को कांवड़ नुमा बहंगी पर बिठाकर बाबा धाम की यात्रा पर निकल पड़े हैं। इस यात्रा में तीन भाइयों के अलावा परिवार के अन्य सदस्य भी सहयोग दे रहे हैं।